बिश्मिल्लाइरमानुरहीम, असलाम लेकुम, 10 किलास मेट एक्सरसाइज 10.1 के, पार्ट 4 में नालेज विद कलंदर की जानिव से हैं, खुशाम दे, भचो आज हम एक्सरसाइज के कोशन 1 के, पार्ट 9 और 10 को शाल करेंगे, तो पार्ट 9 हम इस तरह कहरें सेलुशन पे आज हैं, आप इसको दोबारा ले, एक्स स्क्राइज प्लस 2 एक्स प्लस 4 अंडर रूट ठीक है, और यह जो है, इसको आप वहां शार्ट करने, यहां मैं आप कर दूँ, इस रेडिकल के निशान को खतम करने के लिए, आपने स्क्वेरिंग करनी होगी, लेकिन अगर आप यहां स्क्राइज करने, तो a प्लेस भी होल स्क्राइज हो जाएगा, फिर a स्क्राइज भी स्क्राइज हो जाएगा, फिर बहुत लेंटी हो जाएगा, तो हम इस चीछ को इस चीछ को वहां शिफ्ट कर रेते हैं, is equal to 5 अपने जगा पर, यह वहां जाके माइनस बन जाएगा, इसे स्क्राइएंगे, स्क्राइग अण, बहुत साएग, अब जब स्क्राइग हो जाएगा, एक्स्क्राइग लिए श्क्राइगा, टीकस प्लस फॉर अंड़ रुट, 5 माइनस, x square plus 2x plus 9 अंडल यहां भी whole square यहां भी whole square यह square simply इसके साथ cat हो जाएगा और यह आ जाएगा x square plus 2x plus 4 is equal to यहां पर a minus b whole square तो यह a square plus b square minus a square plus x square plus 2x plus 9 b square minus 2 a की जगा 5 b की जगा x square plus 2x plus 9 अब यह किसा ही हो जाएगा कि यह हो जाएगा आएगा पास x square plus 2x plus 4 is equal to 25 a square जगा जाएगा जाएगा plus x square plus 2x plus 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 9 minus 2 multiply 5 10 x square plus 2x plus 9 9 अब यहाँ हम इससरा कर लेते हैं कि रेडिकल वाले साइन को हैं रहने देते हैं और बाकि सब साइन को वहाँ शिफ्ट कर देते हैं तो यह आपके पैसा आ जाएगा आएगा एक्स स्केर प्लाज 2x plus 4 plus 25 यहाँ आके minus 25 plus x square यहाँ आके minus x square 2x यहाँ आके minus 2x और 9 यहाँ आके minus 9 इदर हो जाएगा और is equal to यह वही राएगा minus 10 x square plus 2x plus 9 अब यहाँ आकर आप लोग देख लें यह x square और यह minus x square cancel हो गए यह plus 2x और यह minus 2x cancel हो गए बाकी जो बज़ गया इसको यहाँ लेखती है यहाँ मेरे पास बज़ गया 4 अच्छा 4 minus 25 क्या हो गया 4 minus 25 4 minus 25 यह हो गया minus 21 minus 21 minus 9 तो यह हो गया minus 30 तो डाराक के दर लेख लेते हैं minus 30 is equal to minus 10 x square plus 2x plus 9 अब इस case में हम क्या कर लेते हैं minus 10 both side पर divide कर लेते हैं divide with minus 10 on both side यह से cancel हो गया यह minus minus से cancel हो गया 3 बज़ गया तो यह आपके पास आ जाएगा 3 is equal to x square plus 2x plus 9 under इस x को fine करने के लिए under root जो है इस निशान को खतम करेंगे तो हम कहेंगे again again scaring on both sides both sides पर अगया जो गो scaring कर लें तो यह इस तरह हो जाएगा 3 is equal to x square plus 2x plus 9 under the root square इदर इस square इदर इस square इस को cancel कर गया तो यह हो जाएगा 9 is equal to x square plus 2x plus 9 यह 9 और 9 cancel तो यह हो जाएगा आपके पास 0 is equal to x square plus 2x इस साइट पर आजाए यह इसको उल्टा कर लो तो x square plus 2x is equal to 0 x में भी x में भी quadratic equation आ गई है तो x common ले लो यह आ जाएगा x plus 2 is equal to 0 जब दो चीजे multiply हो रही हो और product 0 हो तो इसका मतलब होता है इन दोनों में से इन दोनों में से कोई एक 0 है तो हम कहेंगे x is equal to 0 या x plus 2 is equal to 0 अगर x 0 है साइट करने के ज़गरत नहीं है अगर x plus 2 0 है तो x is equal to minus 2 तो यह दो roots मुझे find हो गए है अब मैंने verification करने हैं इन दोनों roots को equation 1 में में डाल के verify करके देखूंगा कि क्या यह इसको satisfy करते हैं या नहीं तो verification step पे जाते हैं सबसे पहले हम 0 को verify करते हैं तो हम कहेंगे put x is equal to 0 in equation 1 यह मैं आपको बताना भूल गया था यह जो सवाल है आपका यह ही आपका equation 1 होगा जब x की जाएगा 0 लगा दो जहाँ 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 एक्स लगा वहाँ जीरो हो जाएगा 0 square plus 2 multiply 0 plus 4 under root plus 0 square plus 2 multiply 0 plus 9 under root is equal to 5 यह 0 यह भी 0 तो हम आगया under root 4 plus under root 9 is equal to 5 4 का under root टो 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 9 का under root टो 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 2 टो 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 is equal to 5 5 is equal to 5 तो यह मेरे पास true है अब मैं minus 2 को verify करके देखता हूँ तो minus 2 को verify करने के लिए आप x की जगा 0 की जगा आप यहाँ लगाओगे minus 2 तो आपने जहाँ जहाँ 0 लगाया हुआ था वहाँ minus 2 लगाते जहाँ वहाँ minus 2 लगा दें वहाँ minus 2 लगा दें तो आप यह बहुत इंटरस्टिंग होगे यहाँ minus 2 को स्केर होते है plus 4 तो यह हो जाएगा 4 2 plus into minus minus 2 to the 4 plus 4 replace है minus 2 को स्केर 4 4, plus minus minus 2 to the 4, plus 9, is equal to 5, यह plus 4, minus 4 एक दूसर को cancel कर देंगे, root 4 plus, root 9 is equal to 5, वो जी पिछले सवाल वाली बात है, 2 plus 3 is equal to 5, 5 is equal to 5, तो यह भी मेरे पास true है, जब दोनो true है, तो मेरा जो solution set होगा, इसमें extremely root मुझूद नहीं है, और मेरा solution set होगा, 0 और minus 2, बहुत असान है, इस अगला जो part है, part 10, इस सवाल का आखरी part, इसको आप sum करतेंगे, अब part X है, वही आपको सवाल दिये हुए, तो आप सबसे पहले इस जो under the root है, इसको वहाँ shift करोगी, ठीक है, अगर यहाँ shift करोगे, तो मसला हो जाएगा, तो solution में सबसे पहले तो आप इसको equation, 1 ले लो, उसके बाद आप इसको वहाँ shift करो, तो यह हो जाएगा, 2X square, plus 3X, plus 5, under the root, यह वहाँ चला गया, तो यहाँ is equal to, यह वहाँ जाके minus बन जाएगा, minus, 2X square plus 3X plus 1, अब क्या करेंगे, अब हम कहेंगे, squaring on, taking, square on, बहुत सह, is equal to, के इदर भी, और उदर भी हम square लगाएगे, तो यह आपके पास आजाएगा, 2X square plus 3X plus 5, under the root, यहाँ भी square, is equal to, 2 minus, 2X square plus 3X plus 1, under the root, और यहाँ भी whole square हाजाएगे, यह square इसके साथ cancel हो जाएगा, और यहाँ मेरे पास आजाएगे, 2X square plus 3X plus 5, लेकिन वहाँ formula open होगा, तो वहाँ पे, A square plus B square, B में यह लिकूंगा, 2X plus 3X plus 1, और इसके बाद, यहाँ minus है, तो यहाँ minus आजाएगा, minus 2A और B में, 2X square plus 3X plus 1, under the root, अब सिंपल ही हो जाएगा, यह आजाएगा, 2X square plus 3X plus 5, is equal to 2 का square और जाएगा, 4, यह स्केर से कंचल, plus 2X plus 2X square, plus 3X plus 1, or minus 2 तो जा, 4, और यहाँ आजाएगा, 2X square plus 3X plus 1, 4 or 1 plus हो जाएगा, तो यहाँ आजाएगा, 2X square plus 3X plus 5, is equal to, 4 plus 1, 5 हो जाएगा, 2X square plus 3X plus 5, minus 4, 2X square plus 3X plus 1, अब कुछ cutting हम देखते हैं, यहाँ possible है, तो जी हाँ पिलकुल यह, यह इसके साथ cancel हो गया, यह 3X इसके साथ cancel हो गया, यह 5, इसके साथ cancel हो गया, तो हमारे पास बज़ गया, 0 is equal to, minus 4, 2X square plus 3X plus 1, अब इसको उल्टा कर दें, तो यह हो जाएगा, minus 4, 2X square plus 3X plus 1, is equal to 0, और यहाँ minus 4 multiply हो रहा है, इसके साथ तो minus 4 बोज साइट पर डिवाइड कर देते हैं, यह इसको cancel कर देगा, आपके पास बज़ जाएगा, 2X square plus 3X plus 1, is equal to 0, इस stage पर हम अब अगेन, और यह under root का निशान होगा, और रूट का निशान होगा, under root को खत्म करने के लिए हम कहेंगे, again, squaring on both side, जब again squaring करेंगे तो यह हमारे पास हो जाएगा, 2X square plus 3X plus 1, is equal to 0, इसको साफ कर देटे हैं, X square अधर आ जाएगा, X square अधर आ जाएगा, यह square उसको cancel कर देगा, तो यह हो जाएगा, 2X square plus 3X plus 1, is equal to 0 square, 0, अब बचों यह मेरे पास quadratic equation, standard form में आ गई है, मैं factorization करूंगा, 2 को 1 से multiply करूं, 2 आता है, और दो ऐसे number जिनको multiply करूं, 2 आए, और plus करूं, तो 3 आए, तो 2, 1 जाए 2 है, मैं ज्यादा टेम वेस नहीं करता, मैं क्या दूंगा इसको, 2X square plus 2X plus X, 3X यगा लिखूंगा, 2X plus X, plus 1 is equal to 0, इन दो टर्म में, 2X common क्या बाज़ गया, X plus 1, इन दो टर्म में, plus 1 common, हमाई पास क्या बाज़ गया, X plus 1, कुछ भी common नहीं, तो plus 1 ले लेंगा, is equal to 0, तो यह मेरे पास सत्रा हो गया, X plus 1, और यहां आगया, 2X plus 1, is equal to 0, डब जो चीज़ें, आपास में multiply हो रही हो, product 0 हो, तो हम बार-बार क्या चुके हैं, इन दोनों में से 1 is 0 होगी, तो either, X plus 1 is equal to 0, और, 2X plus 1 is equal to 0, अगर X plus 1 0 है, तो X is equal to 1, और 2X plus 1 0 होगी, तो 2X is equal to 0, यह plus 1 वहां जाके, minus 1 जाके, और, तो दोनों साइट पर डिवाइट करें, तो X is equal to minus 1 by 2, तो दो मेरे पास क्या आगए हैं, स्क्वेर्स आगए हैं, दो रूट आगए हैं, X is equal to minus 1, X is equal to minus 1 by 2, अब इन दोनों रूट्स को इसमें डालके, हम क्या करेंगे, विरिफाइ करेंगे, अगला स्टेप हमारा, विरिफिकेशन हैं, ठीक हैं, तो विरिफाइ करते हैं, सबसे पहले, X is equal to minus 1 को विरिफाइ करते हैं, तो हम कहेंगे, put X is equal to minus 1 in equation 1, तो जहाँ-जहाँ X लिखाओ है, वहाँ आप minus 1 लिखते जाओ, तो अब इस equation 1 में, जहाँ-जहाँ X लिखाओ है, वहाँ आप minus 1 लिखोगे, तो यह हो जाएगा आपके पास, 2, X square plus 3, X plus 5, under the root, plus 2, X square plus 3, X plus 1, under the root is equal to 2, जहाँ-जहाँ X है, वहाँ आपने minus 1 लगाना है, वहाँ आपने minus 1 लगा दे, तो minus 1 लगाने के बाद यह हो जाएगा, 2, minus 1 का square 1, plus minus, minus, 3, minus 3, plus 5, plus, 2, 1, minus 1 का square 1, plus minus, minus 3, minus 3, plus 1, is equal to 2, तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो हो गया, 2 minus 3, plus 5, plus, 2 minus 3, plus 1, is equal to 2, 2 minus 3, minus 1, को satisfy किया, अब second root x is equal to 1 minus 2 को check करते हैं. Second root को verify करने के लिए आपको x के जगाँ आपने minus 1 by 2 लगाना होगा, तो यहाँ आगिया minus 1 by 2, यहाँ आगिया minus 1 by 2, minus 1 by 2. अब यह ज़रा तब जाए से आप देखें, minus का square प्लस हो जाएगा, तो यहाँ जाएगा 2, 1 और 2 का square हो जाएगा, 4. ठीक है? Plus, plus minus, minus 3 multiply 1, 3 divided by 2, plus 5. यह एक अलग किस्टा है, यहाँ आजाएगा, 2 वही चीज़ दोबारा आएगी, 1 by 4, plus 4, minus 3 by 2, plus 1, is equal to 2. अब यहाँ यह cutting हो रही है, 2 1s are 2, 2 2s are 4. तो यह आपके पाशा आजाएगा, 1 by 2, 1 by 2 minus 3 by 2 plus 5. आप LCM लेलो 2 का, 2, 1 minus 3, plus 5, 1 minus 3 हो जाएगा, minus 2, minus 2 by 2, plus 5, cancel हो जाएगा, यहाँ जाएगा, minus 1 plus 5, और यहाँ जाएगा, 4 under हो. इस साइट पे आजाओ, यह हो जाएगा, 1 by 2 हो जाएगा. तो 1 by 2 minus 3 by 2 plus 1 is equal to 2. फिर यह सी तरह हो जाएगा, 2 आप LCM लेलोगे, 1 minus 3 plus 1 is equal to 2. यहाँ जाएगा, minus 2 by 2 plus 1 is equal to 2. minus 1 plus 1 is equal to 2, यह cancel हो गया, तो और root 0 is equal to 2. तो root 4 और root 4 यह 2 के बराबर होता है, 2 plus 0 is equal to 2. तो यह भी है हमारे पास, verify हो गया, true हो गया. तो solution set आपका होगा, solution set आपका हैगा. दोनों ने satisfy किया, तो minus 1 और minus 1 और minus 1 और 2. तो इसके साथ ही बचो हमारा आज का lecture अपने इक्ताम को पहुंचा. एस exercise में एक question number 2 है, छोटा सा वो सवाल है, तो उसको या तो हम skip कर देंगे, या हम अगले lecture में उसको देखेंगे. वीडियो पुसंद आजिए उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें. नेक्स वीडियो में मलाकात होगी, अपना ख्याल लगेगा. अलोछ उसको अपना ख्याल लगेगा.